जय श्री हरि। Spiritual Gyan चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज की वीडियो में हम सुनने जा रहे हैं भगवान शिव और माता पार्वती के अर्धनारीश्वर अवतार की कथा को, जब उन्होंने महर्षि भृगु को बताई मनुष्य शरीर में नारी तत्व की महत्ता। शीश गंग अर्धंग पार्वती नंदी भृंगी नृत्य करत हैं। शिव स्तुति में आए इस भृंगी नाम को आप सबने सुना होगा। पौराणिक कथाओं के अनुसार एक ऋषि थे जो महादेव के परम भक्त थे। इनकी भक्ति कुछ ज्यादा ही कट्टर थी। ये भगवान शिव के कट्टर भक्त थे। महर्षि भृगु में अंतर सिर्फ इतना था कि बाकी भक्तों की तरह ये माता पार्वती की पूजा नहीं करते थे। हालांकि उनकी भक्ति पवित्र और अदम्य थी, लेकिन वो माता पार्वती जी को हमेशा ही शिव जी से अलग समझते थे, या फिर ऐसा कह सकते हैं कि वो माता को कुछ समझते ही नहीं थे। ये महर्षि भृगु का कोई घमंड नहीं था, बस उनकी शिव में आसक्ति थी, जिसमें उन्हें शिव के अलावा और कुछ नजर ही नहीं आता था। एक बार ऐसा हुआ कि वो कैलाश पर भगवान शिव की परिक्रमा करने गए, लेकिन वो पार्वती की परिक्रमा नहीं करना चाहते थे। ऋषि के इस कृत्य पर माता पार्वती ने ऐतराज प्रकट किया और कहा कि हम दो होकर भी एक हैं, तुम ऐसा नहीं कर सकते। पर शिव भक्ति की कट्टरता देखिए भृंगी ऋषि ने पार्वती जी को अनसुना कर दिया और भगवान शिव जी की परिक्रमा करने आगे बढ़े। जब भृंगी ऋषि नहीं माने तो माता पार्वती और भगवान शिव एकदम पास होकर बैठ गए। यह देखकर भृंगी ऋषि ने सर्प का रूप रख लिया और केवल शिव जी की परिक्रमा करने लगे। तब शिव और पार्वती ने अपने रूपों को मिला लिया और वो एक हो गए और तब जन्म हुआ अर्धनारीश्वर अवतार का। हद तो तब हो गई जब इस पर भी ऋषि को कुछ समझ नहीं आया और वो चूहे का रूप रखकर दोनों को बीच से कुतरकर अलग करने लगे। इस पर दोनों को क्रोध आ गया और देवी पार्वती ने ऋषि से कहा कि हर मनुष्य के भीतर प्रकृति का भी भाग होता है, जो नारी शक्ति का प्रतीक है। प्रत्येक मनुष्य का शरीर उसकी माता और पिता की देन होता है। जहां व्यक्ति हड्डी और मांसपेशियों को पिता से प्राप्त करता है, तो वहीं रक्त और मांस उसे माता से मिलता है। मैं तुम्हें श्राप देती हूँ कि तुम्हारे शरीर से माँ यानी कि नारी से मिला हुआ भाग अलग हो जाए। श्राप मिलते ही भृंगी ऋषि असहाय होकर गिर पड़े। तब उन्हें एहसास हुआ कि अब वो अपनी खड़े होने की शक्ति को भी खो चुके हैं। तब उन्होंने देवी पार्वती से इस अपराध के लिए क्षमा याचना करी। अब क्योंकि माता अपनी संतान का दुख नहीं देख सकती हैं, इसलिए पार्वती जी का हृदय भी यह दृश्य और महर्षि भृंगी की यह हालत देखकर व्यथित हो उठा। माता ने जब श्राप वापस लेना चाहा तो ऋषि भृंगी ने स्वयं ही मना कर दिया, क्योंकि अब वो अपराध बोध से ग्रस्त हो चुके थे। ऋषि को चलने में असमर्थ जानकर शिव पार्वती ने उन्हें तीसरा पैर प्रदान कर दिया।
तो कुछ इस तरह से हुआ था अर्धनारीश्वर रूप का प्राकट्य, ताकि संसार को नर और नारी का महत्व समझाया जा सके। इसी से जुड़ी एक दूसरी कथा भी है कि क्यों लिया शिव और पार्वती ने अर्धनारीश्वर स्वरूप। तो भगवान के अर्धनारीश्वर स्वरूप को लेकर एक और पौराणिक मान्यता है। जब ब्रह्मा जी ने सृष्टि की रचना की तो उसके कुछ समय बाद उन्हें एहसास हुआ कि इससे कोई गति नहीं आ रही है, यह पूर्ण रूप से विकसित नहीं है। ब्रह्मा जी चिंता में पड़ गए कि इतने सारे जीव जंतु मैंने बनाए हैं, इनकी संख्या में वृद्धि कैसे हो। ब्रह्मा जी की इस दुविधा का निवारण भगवान शिव ने किया। उन्होंने ब्रह्मा जी को मैथुनी सृष्टि निर्माण करने का सुझाव दे दिया। अब ब्रह्मा जी शिव जी से मैथुनी सृष्टि का रहस्य समझना चाहते थे। इसे समझाने के लिए भगवान शिव ने अपने शरीर को दो भागों में, नर और नारी में विभक्त कर लिया। और जब ये नर और नारी आधे आधे साथ में नजर आए तो यही रूप अर्धनारीश्वर कहलाया। अब शिव ने जिस शक्ति को प्रकट किया था उस शक्ति ने अपने में से एक नारी को प्रकट करके ब्रह्मा जी को सौंप दिया। और शिव की इस शक्ति स्वरूप ने ही बाद में हिमालय के घर में जन्म लेकर शिव से विवाह किया। तभी से इस सृष्टि में मैथुनी परंपरा के विकास का क्रम शुरू हुआ। तो ये थी अर्धनारीश्वर स्वरूप के प्रकट होने की दूसरी कथा। कैसी लगी आपको कथाएं कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। इसी तरह की और वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.